मिनी सची वाले पालंपूर में आने वाले प्रतेक व्यक्ति अब पहले सैनिटाइज होगा प्रशाशन ने सैनिटाइजेशन टरनल को तयार किया है इसका शुभारम भी हो चुका है प्रदेश में ये पहला प्रयास होगा जब किसी सरकारी कारेले में प्रवेश से पहले सैनिटाइजेशन टनल से लोगों को गुजरना पड़ेगा हालांकि नीजी तोर पर ऐसे तीन स्थानों पर सैनिटाइजेशन टनल को बनाया गया है क्रिसेंट पबलिक स्कूल बनूर ने इस से तयार कर प्रशाशन के सबूद किया है सैनिटाइजेशन टनल साड़े चार फीट चोड़ा आठ फीट लंबा और नौ फीट उचा है टनल के साथ पांसो लिटर की टेंकी भी रखी गई है सेंसर भी लगाए गए हैं और आहट होने पर ये चालू हो जाते हैं करोना से लोगों को बचाने के लिए पालमपूर प्रशाशन ने ये कदम उठाया है टनल तियार करने में करीब 50,000 रुपे का खर चाया है करोना को रोकने में अगर ये प्रयास सफर रहता है तो सिवल अस्पताल पालमपूर में भी टनल की तैयारी की जाएगी एस्डियम पालमपूर धरमेज रामोतरा ने बताया कि मीनी सचीवाले में सैनिडाइजिंग टनल को बनाया गया है टनल से गुजरते ही कोई भी वेक्ती कारेले में परवेश कर पाएगा सिवल अस्पताल पालमपूर में भी ऐसी वेवस्टा करने की योजना बनाई जा रही है जैसा कि आपको मालूम ही है कि हमारा जो लॉगडाउन का पीरियड है उसमें हम बार-बार लोगों से आगरह करते हैं कि एक तो अपने घरों में रहें जो कर्फ्यू में धील का जो मैं कहूंगा कि आवश्यक वस्तों लेने के लिए जो समय दिया गया है उस निर्धारित समय में ही जो बहुत ही आवश्यक चीज़ें हो लेने के लिए घर का केवल एक व्यक्ति ही बाहर आए और वहानों का प्रयोग अधिक ना करें अपनी नजदीक जहां पर भी आप पैदल जा सकते हैं वहां जाए हां मेडिकल एमर्जेंसी के लिए हमने कहा है कि किसी भी पास ऐसी चीज़ की आवश्यक्ता नहीं है जिस किसी ने हॉस्पिटल की एमर्जेंसी में वह जुरूर अपने साथ डॉकुमेंट रखे या कुछ इस तरह रखे तो वह हॉस्पिटल की आ जा सकता है इसके साथ साथ हमने क्योंकि प्रयास किये जा रहे हैं कि बार बार जैसे अपने हाथ धोए इसी गडी में एक से रहा हमने साथ हो जायी है तो वह शायद ह функ तक हमारी तयार हो जाएगे क्योंकि बाकी चीज़ उसके तियार फिटिंग हो रही है क्योंकि हमें लग रहा था कि हमारे इस कार्यार ले में लोगों सबसे में किसे कारंबश आना जाना है तो उस आने जाने के चक्कर में लोग सैनिटाइजेशन का जो टनल है सब दिवेह माचल टीवी पर लाइब है इस वकट आप